नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 18 जनवरी 2022 मंगलवार का दिन है और माघ मास कृष्ण पक्ष प्रतिपदा तिथि है। नक्षत्र आज है पुष्य और अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के उनचास मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छः बजकर छब्बीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है कर्क राशि पर, यानी कि आपके दूसरे भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे, धन भाव पर, कुटुंब के भाव पर। और आज के जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन दोपहर एक बजकर ग्यारह मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत न करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज खुशी से पागल होंगे क्योंकि खुशियां दस्तक दे रही है। आज आपको कई नए अवसर मिलेंगे, कई लोगों से जान पहचान आज आपके काम आ सकती है। आज आपको सफलता मिलेगी, कैरियर में खूबसूरत पल रहेगा। मिथुन राशि के जातकों आज मंगलवार का दिन है, तो अगर आपके मन में कोई मनोकामना है, नौकरी चाहते हैं, बिजनेस व्यापार में तरक्की चाहते हैं, धन चाहते हैं, या फिर आप वैवाहिक जीवन में सुख चाहते हैं, संतान प्राप्ति चाहते हैं, कोई भी मनोकामना हो या कर्जों से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो मिथुन राशि के जातकों आज मंगलवार के दिन हनुमान जी को आप निश्चित तौर पे सिंदूर और एक मीठा पान जरूर अर्पित करें तो आपकी विशेष मनोकामनाएं जल्दी पूरी हो जाएगी। तो कैरियर में लाभ होगा, अनेक जगहों से धन लाभ के योग बनेंगे। और मिथुन राशि के जातकों आज विशेष व्यक्तियों से आज आपकी जान पहचान एवं मुलाकात हो सकती है। आज आपके बॉस, आपके स्टाफ के लोग जो भी होंगे आपके काम से काफ़ी संतुष्ट रहेंगे और आज आपको आगे बढ़ने का मौका देंगे। आज आपको भविष्य में कई फायदे होंगे, बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, धन की स्थिति काफ़ी अच्छी रहने वाली है। सोने चांदी का व्यापार करते हैं तो उनके लिए अधिक लाभ देखने को मिलेगा। जो लोग मिथुन राशि के जातकों सोने चांदी का व्यापार करते हैं उन्हें अधिक से अधिक धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। साथ ही आज बैंकिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए अगर कोई काम अधूरे पड़े हुए थे, काफ़ी समय से प्रयास कर रहे थे, तो उसमें आज आपको लाभ होगा। व्यापार के क्षेत्र में लाभ होगा। मिथुन राशि के जातकों आज जबरदस्त सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। इसलिए तो कहा कि आज खुशी से पागल होंगे क्योंकि खुशियां दस्तक दे रही है। स्वास्थ्य में धीरे धीरे सुधार हो रहा है, बेहतर से बेहतर आपको लाभ देखने को मिलेगा। धन संबंधी समस्याएं सॉल्व होंगी। कुटुंब में, परिवार में अगर किसी प्रकार कोई समस्याएं थी या फिर किसी प्रकार की कोई दिक्कत थी तो आज आपको जरूर पूरी होगी और वो सारी स्थिति ठीक रहेगी। सकारात्मक साथ, ए, सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो लाभ होगा। मिथुन राशि के जातकों आज धन भाव पे चंद्रमा के गोचर करने से धन इनकम में आय में वृद्धि होगी, वाणी पे मिठास आएगी, वाणी के द्वारा कुछ अहम मुद्दों को सुलझा पाएंगे। आज अगर किसी प्रकार का कोई नेगेटिव चीज़ें हैं तो उसे भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करिए। और आज सर्दी जुकाम से प्रभावित हालांकि हो सकते हैं, थोड़ा सा स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखें।
मिथुन राशि के जातकों आज बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी, लॉटरी सट्टा जैसी चीज़ों से लाभ हो सकता है, इनकम में आय में वृद्धि हो सकती है। साथ ही अनचाहे जगह से भी आज आपको धन लाभ के योग बनेंगे, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। साथ ही आज विशेष व्यक्तियों से जान पहचान एवं मुलाकात आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। और बिजनेस व्यापार में अगर कोई महत्वपूर्ण आपकी डील रुकी हुई थी या सफलता नहीं मिल पा रही थी, अगर आप प्रयास करेंगे तो आज जरूर मिलेगी, लेकिन मेहनत और परिश्रम करना होगा। मिथुन राशि के जातकों आज आपके द्वारा सोचे हुए कार्यों से लाभ होगा। कोई महत्वपूर्ण सौदे कर सकते हैं आज, यानी कि आज व्यापार से संबंधित कोई महत्वपूर्ण फैसले ले सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं। और मिथुन राशि के जातकों निश्चित तौर पे आज सोचे हुए कार्यों में आज महत्वपूर्ण इजाफा होगा, प्राप्त होगा। कई ऐसे कार्य जो काफ़ी समय से अधूरे थे उनमें लाभ होता हुआ नजर आएगा। और मिथुन राशि के जातकों आज बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर होंगे। आज आप घूमने फिरने जा सकते हैं फैमिली के साथ, अपने परिवार के साथ घूमने फिरने का लुत्फ उठा सकते हैं। घर परिवार के लिए कुछ खर्चे करते नजर आएंगे। आज आप परिवार के साथ एक अच्छा दिन बिताते नजर आएंगे और परिवार के साथ पूरे सपोर्ट में रहने वाले हैं, पूरे परिवार का पूरा सपोर्ट भी मिलेगा। आज अपने मित्रों से मुलाकात हो सकती है, उनका साथ मिलेगा और मित्रों से जो पहले अनबन थी वह अनबन अब दूर होती नजर आएगी और आप उनकी मदद कर सकते हैं या उनकी मदद आप ले भी सकते हैं। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से आज के दिन मुलाकात हो सकती है और आज धन लाभ के योग बन रहे हैं। आज आपको अपने जीवन साथी से भी कोई उपहार मिल सकता है या फिर आप दे सकते हैं। संतान प्राप्ति के रूप में खुशियां प्राप्त होंगी। आप एक दूसरे को भी सपोर्ट करते नजर आएंगे और एक दूसरे का मान सम्मान करेंगे। यदि पहले से मनमुटाव था तो आज आपका मनमुटाव खत्म होगा और आज आपकी अच्छी यानी एक दूसरे का सपोर्ट करते दिखाई देंगे और अपने कार्य क्षेत्र में सपोर्ट करेंगे एक दूसरे का। आज आपको सपने, आज आपके सपने पूरे होंगे। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो ग्रहों की चाल कहती है तो कि मिथुन राशि के जातकों आज आपको लाभ जरूर होगा। रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे, कई तरह के लाभ होंगे, पैसे से जुड़े मामले सोल्व होंगे और हालांकि धन खर्चों में थोड़ी सी कमी आएगी। आज बैंकिंग के क्षेत्र से लाभ होगा। कोई महत्वपूर्ण आज आपको यानी कि लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं और बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं तो फ़ायदा दुगना होगा। आज पहले की अपेक्षा ज़्यादा पैसा आएगा आपके पास। तो मिथुन राशि के जातकों आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। परिवार में खुशियां बरसेंगी। अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएंगे, नए रिश्तों की चर्चाएं होंगी, शादी विवाह की चर्चाएं हो सकती है। धार्मिक कार्यों का अनुष्ठान कर सकते हैं, छोटा ही सही लेकिन आज खर्च भी करेंगे। धार्मिक क्षेत्रों में आज आपकी रुचि बढ़ेगी और आज काफ़ी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। निश्चित तौर पे कहा जाए तो आज मिथुन राशि के जातकों आज पैतृक संपत्ति में लाभ होगा। अनसुलझे मुद्दे भी सुलझा पाएंगे। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छी स्थितियां रहेंगी। संतान की तरक्की और उनकी कामयाबी से आज आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। स्टूडेंट के लिए पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद रहेगा।
पढ़ाई लिखाई के प्रति आप समर्पित रहेंगे। मिथुन राशि के जातकों, आज आप किसी कंपटीशन या फिर किसी एग्जाम की तैयारी में है तो उसमें लाभ होगा और आज अपने लक्ष्य की ओर यानी पूरा ध्यान केंद्रित करेंगे, पढ़ाई लिखाई पर पूरा फोकस बना के रखेंगे, घूमने फिरने से बचेंगे। स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के जातकों, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। पहले अगर कोई हॉस्पिटल हॉस्पिटलाइज खर्च थे तो उससे अब आपको राहत मिलेगी, घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा। और दाहिने आंख में अगर किसी प्रकार कोई दिक्कत थी तो अब आप धीरे धीरे सुधार होगा, यानी दाहिने दाहिने आंख में प्रॉब्लम थी तो अब आपको धीरे धीरे सुधार देखने को मिलता नजर आएगा। वाणी पे मिठास आएगी, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में आज वृद्धि देखने को मिलेगी। लोगों के बीच उठना बैठना आज आपके दिन आज के दिन हो सकता है और आज अपने प्रेम संबंधों में इजाफा देखने को मिलेगा। प्रेम यानी प्रेम लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ खूबसूरत वक्त बिताने का मौका मिलेगा। मिथुन राशि के को निश्चित तौर पर कहा जाए तो आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। कई विशेष लोगों से मुलाकातें होंगी जो आपके लिए काफ़ी बेहतर हो रही है, यानी कहा जाए तो आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज मिथुन राशि के जातकों प्रेम संबंधों में आज मजबूती आएगी, एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे। आज सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़े रहेंगे और आज उनके साथ अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएंगे। आज विदेश जाने की योजनाएं बना सकते हैं। विदेश में आज आपको कोई महत्वपूर्ण काम जो आपका बनता हुआ नजर आएगा। विदेशी कंपनी से लाभ हो सकता है, कई कंपनी से तो आपको ऑफर आएंगे। सरकारी क्षेत्र में अगर कोई ठेकेदारी का काम है तो उसमें आज आपको लाभ होता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि के जात को आज खुशियाँ ही खुशियाँ प्राप्त हो रही है। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर यानी कि आसमानी कलर और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 82%। तो दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। जय शनिदेव।